नमस्कार। जब इंसान का खराब समय चलता है ना, तब उसे कुछ भी समझ में नहीं आता। चारों तरफ उसे उसे हताशा, निराशा, चारों तरफ उसे एक मुसीबत ही मुसीबत लगती है। उस वक्त इंसान को क्या करना चाहिए जब उसका खराब समय चले? उसको क्या ऐसा करना चाहिए जो उसको कुछ करने के लिए प्रेरित करे, कुछ आशा की किरण जगे? कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आज मैं आपसे साझा करूंगा कि जब आप किसी का भी खराब समय चले तो उस वक्त क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे नंबर वन, उस वक्त इंसान को विनम्रता बनाए रखनी चाहिए। उस वक्त कोई भी आपाधापी में, कोई भी जल्दबाजी में ऐसा कार्य ना करें जो आपको नुकसान हो जाए। आपको पता है, जब तूफान आते हैं ना, तो बड़े-बड़े पेड़ जो अकड़ के खड़े रहते हैं वो धराशायी हो जाते हैं। लेकिन जो विनम्र बना रह-, बने रहते हैं ना, जो समय के साथ, जो उस तूफान के साथ में डल जाते हैं ना, झुक जाते हैं ना, वो बच जाते हैं। तूफान गुजरने के बाद में वो वापस खड़े हो जाते हैं। जब संकट का समय हो, जब आप ऊपर विपत्ति का समय हो ना, तो अपने अंदर विनम्रता बनाए रखें। जब आप ये करोगे ना, तो ये संकट भी गुजर जाएगा। सेकंड, खुद को मोटिवेट करते रहें। जब विपत्ति का समय आता है ना, तब क्या होता है, तब इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। चारों तरफ उसे हताशा, निराशा लगती है। वो चार व्यक्तियों के पास में बैठा रहता है तो भी उसका दिमाग उस वक्त वहां नहीं रहता है। उस वक्त दिमाग उसका कहां रहता है, उसकी समस्याओं को सोल्व करने में लगा रहता है। वो कहीं पे सोता, उठता, बैठता, जागता, उसका कहीं मन न लगता है। यहां तक कि रात में भी उसकी नींद खुल जाती है उस टेंशन, उस विपत्ति को सोच सोच कर। तो ऐसे समय में इंसान अपने आप को मोटिवेट करने की कोशिश करें, अच्छे अच्छे लोगों से मिले, अच्छे अच्छे लोगों की राय ले, कुछ ऐसे अपने पसंदीदा कार्य करें जिससे उसको कुछ मोटिवेट करने की हिम्मत हो, और अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ें कि कैसे विपत्ति में जीत हासिल की जाए। इसलिए अपने आप को मोटिवेट करना इस विपत्ति में सबसे बड़ी कला है। इसलिए आप ध्यान रखें कि जब भी आपके जीवन में विपत्ति आए तो अपने आप को मोटिवेट करें। अगर आप ऐसा नहीं करोगे ना, तो आप डिप्रेशन के शिकार हो सकते हो। थर्ड, पलायन ना करें। जब भी कभी विपत्ति आए ना आपके अंदर, उस विपत्ति से भागे नहीं। ध्यान रखना कि अगर आप उस विपत्ति से भागोगे ना, तो विपत्ति और बढ़ेगी और विकराल हो सकती है, और आप जो प्रेजेंट टाइम में मुसीबत है ना, उसको और डबल कर लोगे अपने लिए, आप और ज़्यादा मुसीबत में फंस जाओगे। इसलिए ऐसा कार्य कभी ना करें। आप उस विपत्ति का सामना करें उस विपत्ति का समाधान खोजें कि यार कैसे मैं इस समस्या से बाहर निकलूं, कैसे इस विपत्ति को दूर करूं, तभी आप इस विपत्ति से निकल पाए। फोर्थ, अपनी योग्यता बढ़ाएं और समाधान खोजें। जब आपका समय खराब चल रहा होता है ना, तो उस वक्त अपने आप को स्ट्रोंग करें, अपने आप के अंदर कुछ योग्यताएं हैं उस योग्यता को बढ़ाएं, क्योंकि योग्यता से ही इंसान को समाज में पहचान मिलती है और इंसान की वैल्यू बढ़ती है। योग्यता से ही आप जो खराब समय चल रहा है उसको दूर कर पाओगे। इसलिए एक्स्ट्रा समय निकालें और अपने अंदर कुछ ऐसी योग्यताएं ढूंढें कि यार ऐसी क्या मेरे अंदर योग्यता है कि मैं इस समस्या से बाहर निकल सकूं, और उस समस्याओं का हल खोजने की कोशिश करें, तभी आप इस आई हुई विपत्ति से बाहर निकल पाओ। फिफ्थ, भाग्य पर नहीं कर्म पर भरोसा करें। जब इंसान के ऊपर संकट आता है ना, जब इंसान के ऊपर विपत्ति आती है तो क्या करता है इंसान? ज्योतिष के पास जाता है, इंसान जगह जगह जाता है और अपने बारे में पूछता है मेरा आने वाला भाग्य कैसा होगा, मेरा अभी संकट का समय चल रहा है, मैं कैसे निकलूंगा, व्हाट इज दिस, आप क्या कर रहे हो? भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि कर्म सबसे बड़ा प्रधान है। आप कर्म करोगे ना तभी आप अपनी इस विपत्ति से बाहर निकल पाओगे। अगर आप कर्म ही नहीं करोगे और आप भाग्य के भरोसे बैठे रहोगे तो आप इस मुसीबत से कैसे निकलोगे? कहते हैं ना, आज जो बोओगे ना कल उसको काटोगे। अगर वर्तमान में आप मेहनत नहीं करोगे तो आप भविष्य में कैसे फल पाओगे? आप वर्तमान में अपनी मेहनत की कोई फसल नहीं बोओगे तो भविष्य में उसको कैसे काटोगे? आप कोई भी फसल बोते हो ना तो उसको छह महीने बाद काटा जाता है। क्या तुरंत उसके फल आ जाते हैं? नहीं। आपको थोड़ा धैर्य रखना होगा और आपको वर्तमान में अपना कर्म पर भरोसा करना होगा और फुल मेहनत करनी होगी, तो आने वाले टाइम, आने वाला समय आपके लिए अच्छा होगा। तो आपका जब भी खराब समय चले ना, तो ये पांच बातें जीवन में अवश्य याद रखें। आपका समय गुजर जाएगा और एक दिन अच्छा समय अवश्य आएगा। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।